जय हिंद दोस्तों, welcome है आप सभी का Vijaypath Defence Education Palampur में। आज हिमाचल पुलिस का दो हज़ार बाईस का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया। आज हम आंसर की जानेंगे इंग्लिश के सेक्शन की। बाकी मैथ, रीजनिंग, जी के, हिंदी और साइंस की आंसर की जो है वो डल चुकी हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां से आप उसको देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाके आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं और अपने नंबर जो है वो आप काउंट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बताया गया था सिमिलर मीनिंग आपको बताना है, तो जो आपका पहला क्वेश्चन था पोइस का, उसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो है आपका ऑप्शन ए रिलीजियस। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी रिचार्ज। उसके बाद बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की, जिसमें नॉलेज और लर्निंग के बारे में बोला गया था, a hater of knowledge and learning. तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद आपको यहाँ पे करेक्ट फॉर्म जो है वो चूज करनी थी, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन बी एडिशन। उसके बाद क्वेश्चन फाइव का जो ऑप्शन रहेगा वो है ऑप्शन सी, जिसमें आपको बोला गया था बी ए सी। तो आपकी राइट फॉर्म जो है वो बिल्कुल यही बनेगी, which is B A C, जो कि आपके ऑप्शन सी में फिट है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, तो सिक्स्थ का जो राइट आंसर रहेगा वो है आपका option D C B A. Option D जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन सेवन्थ की बात करते हैं, इसमें करेक्ट स्पेलिंग आपको चूज करनी थी, तो हरासमेंट जो है वो आपका ऑप्शन सी वो आपका इसमें से बिल्कुल एक्यूरेट स्पेलिंग है। उसके बाद कॉन्सिक्वेंस में ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नाइन की बात करते हैं, ये आपको स्पीच के बारे में पूछा गया था, तो I am going to tonight Lakshmi said. तो इसका जो आपका राइट आंसर था वो था आपका option number B, Lakshmi said that she was going out that night. Option B ninth question का आंसर रहेगा। उसके बाद टेंथ क्वेश्चन भी हमारा डायरेक्ट स्पीच से रिलेटेड था, इनडायरेक्ट डायरेक्ट से रिलेटेड था, तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका option C, the king said we should celebrate our victory. Option C इसका बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का जो आपका राइट आंसर रहेगा वो है आपका is happening to, तो ऑप्शन डी जो है वो आपका इसका बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की बात करते हैं, इसमें आपके फ्रेजेस पूछे गए थे, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का वो आपका चेयरफुल है, ऑप्शन बी। उसके बाद थर्टीन का जो आपका आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। टोटल सिक्सटीन क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो है वो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल एक्यूरेट रहेगा। I was told by somebody that there has been explosion in the mall, तो ऑप्शन डी आपका इसका एक्यूरेट है। उसके बाद क्वेश्चन फिफ्टीन की बात करते हैं, तो इसमें आपको इंप्रूवमेंट के बारे में बताना था करेक्ट ऑप्शन, तो इसका जो राइट आंसर है वो है fallen in love, option B इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद इंग्लिश के सेक्शन का लास्ट क्वेश्चन था आपका, it is the time the three years old in learning how to read and write. इसमें भी आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट से ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका ऑप्शन आना था आपका ऑप्शन डी नो इंप्रूवमेंट, क्योंकि ये आपका सारा का सारा एक्यूरेट सेंटेंस यहाँ पे लिखा गया है। I hope आपने जो इंग्लिश के क्वेश्चन आपको यहाँ पे आंसर की बताई गई है, आपके भी यही क्वेश्चन जो है वो आपके बिल्कुल एक्यूरेट रहे हों। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अनदर वीडियो का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप हिंदी, जी के, साइंस और मैथ, रीजनिंग की आंसर की जो है वो आप चेक कर सकते हैं। जय हिंद, जय हिमाचल।